एक बड़ी खबर आ रही है, 36 गड़ चुनाव पर आक्शन में कॉंग्रस दिखाई दे रही है, 6 सितंबर को कॉंग्रस की पहली लिस्ट आ जाएगी, कॉंग्रस प्रत्याशियों की ये सूची जारी करेगी, 2 सितंबर को 36 गड़ जाने का कारेक्टरम राहूल गांधी का, 2 सि 36 गड़ चुनाव को लेकर ये कॉंग्रस किस तरीके से तयारी कर रही है, आक्शन में दिखाई दे रही है, 6 सितंबर को कॉंग्रस की पहली लिस्ट आ जाएगी, कैंडिडेट्स फाइनल जो हैं, वो किये जाएंगे और उसके बाद ये लिस्ट भी सामने होगी, और खुद से कम 75 सीट जीत नहीं है, और हमारा प्रयास है कि हम पहले हफ्ते में 6 तारिख को हमारे निताओं की सुविधा अनुसार, 6 तारिख को CEC हो जाए, और हम पहले हफ्ते में अपनी पहली लिस्ट कॉंग्रस पार्टी सार्जिनिक कर देगा. तो 34 गड़ की कॉंग्रस प्रभारी कुमारी श्याजा को आप सुन रहे थे, अब आप ये जान लीजिए कि इंडिया गडबंधन में सब आल इस वेल की बाते आखिर क्यों हो रही हैं, दरसल इंडिया गडबंधन में शामिल आम आदमी पार्टी और दूसरे दलों के को लेकर दावे अलग-अलग हैं. प्रदानों के दुखाओं, महिलाओं पे अत्याचार हों, उस सब में बढ़ोत्री हुई है. और ये जनता देख रही है, उस जनता इनसे सवाल करेगी. और ये इनका आखरी स्पीश था, रेड फोर्ट से, अगले साल इंडिया के प्रधानमंत्री आएंगे, इंडिया अला चाहिए. और ये माईदान देखके, और ये जोट देखके, आज बीजेपी इतिना डर गए, कि चुनाव एनाउंस नहीं हुआ, उन्होंने दिखाना चाहते है कि कैंडिडेट हम लोगोंने एनाउंस कर दिया है. जैसे ही घड़ी का काटा दो बहर धाई पे आए, बपीता जी का दिल सास बहु साजिश के लिए मचल जाए. और ये हैं इनकी बहु, पूरे दिन ऑफिस की टेंशन हो जाए गॉन, जब ये करें अपना फेवरिट शो फ्री टाइम पे आउन. इनकी तरह आप भी देखें अ ABP News आपको रखे आगे